ब्रेक के बाद एक बाद फिर आपका बहुत स्वागत नमस्कार मैं सुना लिए और आप देख रहें के केडी नियूज जियां रुक करते हैं ये सबसे खास ख़बर पर जो चित्रकूट से है जहां रानी पोर टाइगर रिजर्व के जंगलों में हरे पेडों का अवैद कटा बता दे जंगल की हर्याली को सुरक्षत रख पाने में वनवे भाग नाकाम साबित हो रहा है यहां प्रतिबंदित वनों में धडलने से अवैद कटान और अवैद शिकार और अतिक्रमण किया जा रहा है इसके साथ ही इस पर समय रहते रोक नहीं लगाई गई अगर तो सरक पर और अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारे समवादाता ओम प्रकास जी जुड़ रहे है ओम प्रकास जी हमारा सबसे पहला सवाल यही है कि यह पूरा मामला क्या है और कब से चल रहा है जी समाली जी जी ओम प्रकास जी और मामला मारकुंडी चेत्र का है जहां पर जो है वन मारकुंडी रेंजर की मनमानी की चलते जंगलों में आदादूल कटाई जिवरों पर हैं और बता दे वहीं जिरामेरी दोरा सिकायत करने पर तब तक नहीं दोरा करके अधिकारी दोरा सिकायतों का हर जातांarias ते वहीं एजयाता सिना लिकार णोटक टाइगर रिजर्व के कए कई वन छेत्रों में हले पेड़ों की अवैद कटाना है किसली सरत कारे लगातार शाका पर तोरा लकार नेंद लगा रही है और एस तरह की कार अब देश में नहीं हो रहे हैं जी आपको बताना चाहेंगे कि रानीपूर टाइजर रिजर हाली में बनाया गया है नेकिन जंगलों में हरे पेड़ों का अबयाद कातान तेजरों पर जारी है वहीं बतादे जंगल की हरी हाली को सुरच्छी तरह कॉंडर में बन विभाद जे और यहां पर अवैज चितार और अतिकमर किया रहा है बताते हैं इसमें रेंजरों पर लगांड कस्मे में नत्मस्तक होते ना जा रहे हैं उम्रकार जी एक सवाल ये भी है कि ये किस तरह का अवैद खनन किया जा रहा है तसकरी की जा रही है और कौन लोग है जो ये वेपार कर रहे हैं लगातार आओ अब ब साथ कुछ फी तरह को बता दूब अब आपको बता दूब जा रहा हैं यह ज़िक तो कि मृण१ था रहा यह ज़िक हूं जा रहा है लकडियों को गठ्था अ एक सवाल यह भी है ओम प्रकाश जी कि इस पर अभी तक कोई एक्शन नहीं लिए गया है क्योंकि अभी आप बता रहे है कि काफी समय से ऐसे लगातार अवयद कटान की अवयद कटान किये जा रहे हैं तक करी की जा रही है तो क्या इस पर पर अभी तक कोई एक्षिन नहीं लिया गया जी मैं बताना चाहेंगे कि जो डियाफोच चित्रकूट की मनमानी इसकादर हावी है कि जंगलों में आप देख सकते हैं लोगों बताना चाहेंगा कि जंगलों में अदादुंद हरे भड़े ब्रच्छों को धरलने से काते जा र भूलतम नहीं कि आपदो खाल वेख सकते खेंप इंदेख के आपने जा रिजिए ओंधनेख हर नहीं कि और अरुम्यज़ी आकजिंगे मनमी एक्षिन की बात लुब ब्रच्छिनेना ने जाएन हम टो चाताव से就是說 पशक हला है आवि ठीचरकूट अभी में इन देयों हुआ और लगातार खबरे प्रकाशित हो रही है और जो शिकायद भी की जा रही है तरश्यक्तर मुख्यमंत्री पोर्टल पर उसको भी दर्बिनार करते हुए यह मंदरत हर्ची रिपोर्ट लगा करके आपका को निस्तारे करते हैं तो इससे पहले कितनी बार मतलब शिकायद की जा चुकी है मुख्यमंत्री पोर्टल पर बहgypt रह शिकायद की जा चुकी है टो जो लोग अतिक्रमड कर रहे हैं जो लोग ये तसकरी का काम कर रहे हों इतने पावर्फुल है ओम परकास जी इसका मतलब की वन्वेभाग के अधिकारी उन पर कोई एक्षन नहीं ले रहे हैं ना ही CM पोर्टल पर शिकार्द करने पर कोई डिया जा रहा है मैं बताना चाहूंगा कि एक्षन हो कहां से जब इसमें अधिकारी ही तनलिक्त है इसमें अधिकारी ही तनलिक्त है जो जो रेंगर होता है जो डियोपो चित्रकोर्ट को कमांड दी जाती है जिने की जब उसी के तनलिक्ता होगी तो बताइए कैसे एक्षन होगा कहां से कहां स पाफी लोग ब्रशित हो रहे हैं कापी लोग बीमार हो रहे हैं लिवारियों की हो रहे हैं लोग और यह सपना है कि ताइजर विजर भू बनाने का एक शपना साथार करने में लगी हुई है अभी आपने कहा कि इसमें अधिकारी खुदी सम्मिलत है लेकिन जब आप लोगों ने ऑनलाइन पोर्टल पर शिकायत की सीएम पोर्टल पर जब शिकायत की तो क्या उस पर भी कोई सुनवाई नहीं की गई कितने अधिकारी इसमें सनलप्त हैं क्योंकि वन विभाग के अगर होते हैं तो सीएम पोर्टल पर तो सुनवाई हो नहीं चुछिए क्या वहां पर भी कोई एक्शन नहीं लिया गया जो कि इसे नहीं है और उन्हें कि तो प्ले पार पुले पार पार एक पर शोड़ी है और जहां पन हो जहां जहां पर नजरा आए और यह तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद ओंप्रकास जी तो आपको बता देए खबर जो आपने देखी वो चित्रकूर्ट से थी जहां पर रानिपोर टाइगर रिजर्व के जंगलों में हड़े पेड़ों कोई अवयद कटान जा रही है जिसक वनवेभाग के अधिकारी इस चीज में खुदी सल्लप्त हुए भी नजर आ रहे हैं तसकरी का काम लगातार किया जा रहा है वही वनवेभाग के अधिकारी इस पर कारवाई करने में भी नाकाम नजर आ रहे है बता दे प्रतिवंदत वनों में धड़लने से अवयद कटान की जारी अवैज शिकार किये जा रहा है इसके साथ ही अत्रिक क्रम्रण का भी काम किया जा रहा है अब इस पर समय रहते अगर रोक नहीं लगाई जाती है तो सरकार का एक सपना जो कि टाइगर रजव बनाने का सपना है शायद वो संभव ना हो पाए लेकिन इसके साथ ही ग् ताल के लिए नमश्कार देखते रेगे केके डिनियों.